ये देखिए, ये क्वेश्चन है आपका। इस क्वेश्चन में रो की संख्या 4 है और कॉलम 6 हैं। तो इस प्रकार की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, रो को भी 6 बनाना पड़ेगा, यानी कि ये R1, R2, R3, R4 और R5 और R6 हम अपनी तरफ से मान लेंगे। उसके सारे एलिमेंट क्या होंगे, 0 होंगे। चलिए बनाते हैं उसे। ये देखिए, यहाँ हमने रो और कॉलम की संख्या बराबर कर ली है। यहाँ कॉलम भी 6 हैं आपके और रो भी 6 हैं। अब क्या करेंगे हम लोग, एलोकेशन करेंगे। एलोकेशन कैसे करते हैं कि रो में सबसे छोटा नंबर जो होगा उसको रो के हर एक एलिमेंट में से माइनस करके लिखेंगे। तो चलिए माइनस करते हैं। क्या होगा, 10 माइनस 5 यानी कि 5, 9 माइनस 5 यानी कि 4, 11 माइनस 5 यानी कि 6, 12 माइनस 5 यानी कि 7, 8 माइनस 5 यानी कि 3, 5 माइनस 5 यानी कि 0। नेक्स्ट देखिए, इस सेकेंड रो में सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है, 4। 4 माइनस करिए सब में से, यानी कि 12 माइनस 4 ये हो गया 8, 10 माइनस 4 6, 9 माइनस 4 5, 11 माइनस 4 7, 9 माइनस 4 5, 4 माइनस 4 0। नेक्स्ट इस रो में सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है, 6, माइनस करिए इसको, 2 5, 10 माइनस 6 4, 7 माइनस 6 1, 12 माइनस 6 6 एंड ये 0। इस रो में सबसे छोटा एलिमेंट 5, 5 को माइनस करिए, ये 5 2 3 5 5 0, और ये तो 0 ही है तो इसको एज it ही रखेंगे, लिख दीजिए। उसके बाद क्या लगाते हैं, कॉलम मिनिमा। तो इसमें कॉलम मिनिमा लगाने की आवश्यकता नहीं है, पहले इस टेबल को कंप्लीट कर लेते हैं। कॉलम मिनिमा में देखिए सभी 0 हैं, यहाँ देखिए एक एक 0 सभी कॉलम में आ रहा है, इसलिए इसमें कॉलम मिनिमा नहीं लगाएंगे। इसमें एलोकेशन करिए। देखिए जब हम रो 1 में एलोकेशन करेंगे तो ये हमको पहला 0 मिला, तो ये बाकी सारे 0 जो हैं ये कैंसिल हो जाएंगे। नेक्स्ट रो में आपको एलोकेशन नहीं मिल रहा है, कोई 0 नहीं है। ऐसे ही R3 में भी कोई एलोकेशन नहीं है, R4 में भी कोई एलोकेशन नहीं है, R5 में एक एलोकेशन है तो ये 0 और ये 0 कैंसिल हो जाएंगे। ऐसे ही नेक्स्ट R6 में ये एलोकेशन होगा और ये 0 जो हैं कैंसिल हो जाएंगे। अब क्या करना है, यहाँ पर देखिए फर्स्ट रो में हमको एलोकेशन मिल गया, सेकेंड रो में नहीं मिला, थर्ड में भी नहीं मिला और फोर्थ में भी नहीं मिला। इसी प्रकार से कॉलम में भी देखिए 3 रो और 3 कॉलम आपको एलोकेट करने बाकी हैं। इस कंडीशन में क्या करेंगे, अब हम लाइन खींचेंगे जो ज़्यादा से ज़्यादा जीरो को कवर कर सकें, यानी कि कम से कम लाइन खींचना है जो ज़्यादा से ज़्यादा जीरोस को कवर करें। तो देखिए पहली तो ये लाइन है, दूसरी लाइन ये है, तीसरी लाइन ये है। ठीक है, अब देखिए आपके सारे जीरोस जो हैं वो कवर हो चुके हैं इस लाइन में। ये जो बचे हुए मेंबर हैं, बचे हुए एलिमेंट हैं, इसमें सबसे छोटा नंबर आपको सिलेक्ट करना है और इसको सभी नंबर में से माइनस कर देना है। और जो लाइन पर नंबर आ रहे हैं उनको वैसे ही लिखना है, और लेकिन जो इंटरसेक्टिंग लाइन के नंबर हैं उनमें ये जो नंबर है इसको ऐड करके लिखा जाता है। तो चलिए नेक्स्ट टेबल बनाते हैं। देखिए ये नेक्स्ट टेबल बनाई है, इसमें क्या करना है, जो लाइन पर एलिमेंट आ रहे हैं उनको एजिट लिखना है और क्रॉस सेक्शन यानी कि जहाँ पे इंटरसेक्शन हो रहा है वहाँ पे ये नंबर ऐड किया जाएगा। तो इसको लिखेंगे 0 0 0 0, ये हो जाएगा 1 1, बाकी ये 0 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 0, इसको ऐसे लिख लिया। अब जो नंबर बचे हैं इनमें से इस नंबर को माइनस कर देना है, यानी कि हो जाएगा 4 7 1 4 3 5 4 1 5 4 3 2 6 6 0 4 2 4 5 4, ये आपके नंबर हो गए। अब हम लोग क्या करेंगे, एलोकेशन करेंगे। एलोकेशन करिए, फर्स्ट रो में इसको एलोकेट किया तो ये जीरोस कैंसिल हो गए। नेक्स्ट R2 में कोई भी एलोकेशन नहीं मिला, R3 में एक एलोकेशन मिला है और ये दोनों जीरो कैंसिल हो गए। R4 में देखिए कोई भी एलोकेशन नहीं है। उसके बाद R5 में एक एलोकेशन है, उसमें ये जीरोस और ये जीरो कैंसिल हो गए। R6 में एक एलोकेशन मिला है और ये जीरोस कैंसिल हो गए। अब देखिए क्या करेंगे, अब हम लोग फिर से वही लाइनिंग खींचेंगे। एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, कम से कम लाइन खींचना होता है, और एक लाइन ये है। अब देखिए सारे जीरो कवर हो गए। नेक्स्ट टेबल हम लोग अब बनाएंगे, ठीक है, उसमें फिर से वही काम करेंगे कि इन लाइन के बाहर जो नंबर बचे हुए हैं उनमें जो सबसे छोटा नंबर है उसको इन नॉन एलोकेटेड नंबर में से माइनस कर देना है और इन लाइन वाले नंबर को टच नहीं करना है, लेकिन जो इंटरसेक्शन वाले नंबर हैं इनमें ये वाला मिनिमम नंबर ऐड किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट टेबल बनाते हैं। ये देखिए नेक्स्ट टेबल बन गई है। इसमें हमारा सबसे छोटा नंबर कौन सा है, 1। इसको माइनस करिए, देखिए ये क्या हो जाएगा, 3 6 1 3 0 0। यहाँ देखिए 2 4 4 0 0 0, यहाँ 4 3 3 1 0 0, next 5 5 0 3 0 0, next 1 3 5 3 0 0, next में 0 0, यहाँ हो जाएगा 1, फिर 0, फिर 2 2। ये आपकी टेबल कंप्लीट हो गई। अब देखिए फिर से एलोकेशन करना है, तो फर्स्ट रो में देखिए एलोकेशन में आपको क्या मिला, 0, और ये 0 कैंसिल और ये भी कैंसिल हो गया। नेक्स्ट रो में देखिए सेकेंड रो में आपको एलोकेशन नहीं हुआ। थर्ड रो में देखिए एक 0 मिला, ठीक है, और एलोकेशन करिए, इसके नीचे के दो 0 कैंसिल हो जाएंगे। और 4 में देखिए इसमें एक एलोकेशन हुआ और ये दोनों कैंसिल हो गए। इसको एलोकेट करिए, ये दोनों कैंसिल हो गए और ये कैंसिल हो गया, और यहाँ पर ये एलोकेट हुआ और ये कैंसिल हो गया। अब देखिए कोई बचा है, हाँ एक रो बची है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, फिर से लाइनिंग करेंगे। देखिए एक लाइन ये आई, दूसरी लाइन ये आई, तीसरी लाइन ये आई, और अगली लाइन ये आएगी कवर करते हुए इसको, और अगली लाइन ये आएगी कवर करते हुए। अब देखिए सबसे छोटा नंबर कौन सा है आपका, 1, ठीक है, सबसे छोटा नंबर 1 है। इसको आपको एलोकेट कर लेना है और ये माइनस किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट टेबल बनाते हैं। तो यहाँ हो जाएगा 2 5 0 2 0 0। नेक्स्ट ये लाइन ऐसे ही रहेगी, 2 4 4 0 0 0। नेक्स्ट लाइन में एक एक माइनस होगा, यानी कि 3 2 2, ये 1 है, यहाँ 0 हो जाएगा।
Next line as it रहेगी, 5 5 0 3 0 0। Next line 0 2 4 2 0 0, और ये लाइन ऐसे ही रहेगी, 0 0 1 0 और यहाँ पे 3 3। ओके, अब यहाँ देखिए ये लाइन आपकी एजिट थी और यहाँ पे इंटरसेक्शन था, तो यहाँ पे 1 ऐड होगा तो ये हो जाएगा 1 और यहाँ भी हो जाएगा 1 क्योंकि ये भी इंटरसेक्शन था। इसी प्रकार ये यहाँ पर देखिए इंटरसेक्शन था तो यहाँ 1 हो गया और यहाँ पर भी इंटरसेक्शन था तो ये भी हो गया 1। तो ये हमारी टेबल अब कंप्लीट हो गई है। अब हम फिर से एलोकेशन करेंगे। देखिए एलोकेशन करिए, अगर इस ज़ीरो को एलोकेट किया जाएगा तो ये ज़ीरो, ये ज़ीरो प्लस ये ज़ीरो, 3 ज़ीरो कैंसिल होंगे। और अगर इस ज़ीरो को एलोकेट करते हैं तो 1 2 3 ज़ीरो कैंसिल हो रहे हैं, लेकिन हम इसी वाले ज़ीरो को एलोकेट करेंगे, ठीक है। और 1 2 3, ये 3 एलोकेशन कट जाएंगे। नेक्स्ट रो में देखिए इसको एलोकेट किया तो ये 1 0 कैंसिल हो गया। थर्ड रो में देखिए अगर इसको एलोकेट किया जाए तो 1 2 और 3 ये एलोकेशंस कैंसिल हो जाएंगे। तो हम लोग इसको एलोकेट करते हैं और इसको कैंसिल कर देंगे। नेक्स्ट रो में देखिए ये इसको एलोकेट करेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे 1 1 है और यहाँ अगर इसको एलोकेट करते तो ये 0 0 ये देखिए, ठीक है, और एक ये 0, ये 3 कैंसिल होते और यहाँ पर एक ही कैंसिल हो रहा है। नेक्स्ट रो में देखिए इसको एलोकेट करेंगे और ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और ये कैंसिल हो जाएगा। और अब कौन सा बचा आपके पास, ये, तो इसको एलोकेट कर देंगे, ठीक है। तो आपके पास एलोकेशंस आ चुके हैं। तो एलोकेशन कौन कौन से हैं, फर्स्ट तो ये है, सेकेंड ये है, थर्ड ये है, फोर्थ ये है, फिफ्थ ये है और सिक्स्थ ये है। यानी कि सारे रो और सारे कॉलम एलोकेट हो चुके हैं। तो अब इसका फाइनल आंसर है, देख लीजिए। यहाँ पर R1 व्यक्ति को C5 job मिलनी चाहिए और R2 व्यक्ति को C6 job मिलनी चाहिए, R3 व्यक्ति को C4 job मिलनी चाहिए और R4 व्यक्ति को C2 job मिलनी चाहिए।
अब क्योंकि ये यहाँ पे R5 और R6 arbitrary हैं, इनको नेग्लेक्ट कर देंगे और आपका आंसर क्या होगा, तो क्वेश्चन देखिए, R1 और C5 का इंटरसेक्शन क्या है, 8 है क्वेश्चन में। ऐसे ही R2 और C6 का इंटरसेक्टिंग मेंबर है 4, ऐसे ही R3 और C4 का इंटरसेक्टिंग मेंबर है 7 और R4 और C2 का इंटरसेक्टिंग मेंबर है 7। इन सबको ऐड कर लीजिए तो टोटल कॉस्ट कितनी आई है, 26 रुपीज़। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। इसी प्रकार के और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के लिए नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.